तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा है कि आप लोग ठीक ही होंगे। तो स्वागत है आपका सेवन्थ एपिसोड के अंदर। तो वीडियो में आगे जाने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नीचे comment सेक्शन में comment करके आप मुझे बता सकते हैं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है, क्योंकि आपका एक comment मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है और भी ऐसी नई नई वीडियो बनाने के लिए। तो ये मेरी आपसे हाथ जोड़ के विनती है कि प्लीज़ आप लोग मेरे लिए 40 comment कर दीजिएगा। और साथ ही अगर आपने मेरे एन के टू पॉइंट ओ को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो प्लीज़ जाके उसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उसकी लिंक आपको मेरी बायो में या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और साथ ही आपको मेरे बायो में यहाँ पे इंस्टाग्राम की लिंक भी मिल जाएगी, प्लीज़ जाके उसे भी जो है फॉलो कर लीजिएगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आपकी जो है वीडियो को। वीडियो के स्टार्टिंग में यहाँ पे जो रे होता है वो काफी डर चुका होता है और ये बोलता है कि आखिरकार ये सब है क्या, आखिर क्यों ने और टीना मर जाएंगे, मुझे जाके उस लड़की से पूछना पड़ेगा। रे यहाँ पे जाता है उस लड़की को ढूंढने के लिए, लेकिन लड़की नहीं मिलती। यहीं पे हम देखते कि लड़की खिड़की से रे को देख रही होती है और ये बोलती है कि मैं तुमसे भीख मांगती हूँ कि तुम फ्यूचर को चेंज कर दो। यहीं पे जो रे होता है वो सोल्जर के पास आ जाता है और ये पूछता है क्या तुमने यहाँ पे किसी फोक्स लड़की को देखा है? तो यहाँ सोल्जर बोलता है कि नहीं, मैंने नहीं देखा है। फिर रे बोलता है कि आखिरकार मैं उसे कहाँ ढूंढूं। तभी पीछे से रोज आ जाती है और यहाँ बोलती है क्या हुआ। तभी यहाँ पे जो सोल्जर होता है वो रोज को देख के भाग जाता है। यहाँ पे रे कहता है कि ये अभी तक तुमसे डरता है, लेकिन फिर भी मैं जो हूँ इसकी भावनाओं को यहाँ पे समझ सकता हूँ। तभी रोज यहाँ पे रे के गले को पकड़ लेती है और ये बोलती है कि आखिरकार तुम क्या समझ सकते हो, क्या तुम मुझे बताओगे। यहाँ पे रे बोलता है कुछ भी नहीं। जिसके बाद रे पूछता है कि वैसे तुम कहाँ पे चली गई थी। तो रोज यहाँ पे रे को नीचे रख देती है और ये बोलती है कि मैं यहाँ पे जो है बाउंड्री के पास गई थी और यहाँ पे जो डेमन्स आर्मी है वो जो है एक ब्रिज बना रही थी, मैंने जो उस ब्रिज को यहाँ पे जो है डिस्ट्रॉय कर दिया था, वरना वो लोग यहाँ पे जो ब्रिज है उसे जो है पार करके यहाँ पे जो है आ जाते। जिसके बाद हम देखते कि रे यहाँ पे इससे पूछता है क्या तुमने किसी फॉक्स गर्ल के बारे में सुना हुआ है। तो यहाँ पे रोज बोलते कि वैसे मैं उसे सही से तो नहीं जानती हूँ, लेकिन वो लड़की यहाँ पे दो साल पहले इस जगह पे आई थी और वो वहीं पे रहती है, यहाँ पे डाकू से बच के। रे बोलता है किडनैपर्स आखिर तुम्हारा क्या मतलब है। तो यहाँ पे रोज बोलती है कि जो डेमन ह्यूमंस होते हैं वो जो होते हैं काफी महंगे होते हैं, उनका जो प्राइस होता है वो काफी महंगा होता है। पहले तो उनकी बॉडी को देख के उनका प्राइस दिया जाता है और साथ ही अगर उनके पास कोई रेयर मैजिक हो तो और ज्यादा प्राइस दिया जाता है। यहीं पे रे बोलता है क्या किसी बंदे के पास ऐसा मैजिक हो सकता है जो तुम्हें बुरे सपने दिखाए। तो यहाँ पे रोज बोलते क्या मतलब। तो रे बोलता है कि मैं उन बुरे सपनों के बारे में बात कर रहा हूँ जो यहाँ पे कभी सच ना हो, वैसे सपने तुम्हें जो है वो लड़की दिखा सकती है क्या, जो हो सकता है आने वाले समय में जो है तुम्हारा फ्यूचर बन सकता है। तो यहीं पे रोज कहती कि फ्यूचर हाँ हो भी सकता है किसी बीस्ट मैन के पास यहाँ पे जो ऐसी पावर हो, लेकिन अगर किसी बीस्ट मैन के पास ऐसी पावर होगी तो उसे जो है काफी सिक्योरिटी में रखा जाएगा, वो भी जो है बीस्ट लैंड के अंदर। लेकिन आखिरकार तुम ये सब बातें क्यों पूछ रहे हो। तो यहाँ पे रे बोलता है कुछ भी नहीं, बस मैंने इसे जो है बुक में पढ़ा था। यहीं पे रोज बोलती कि मैं महाराज के पास जा रही हूँ, तुम घर चले जाओ। जिसके बाद रोज आती है और सारी बातों को महाराज को बता रही होती है। महाराज बोलते कि हमें माफ करना, हमने जो है तुम्हें खतरे में डाल दिया, लेकिन तुमने हमें जो है एडवांस में यहाँ पे जो है चेतावनी दे दी है, तुम्हारा शुक्रिया। तभी रोज बोलती है लेकिन महाराज उन लोगों ने नया पुल बनाना शुरू कर दिया होगा और मुझे लगता है कुछ दिनों में वो पुल बन के तैयार हो जाएगा। जिसके बाद महाराज बोलते हैं ठीक है सभी सोल्जर को यहाँ पे जो है इकट्ठा करो, कल हम जो है उनसे बात करेंगे और साथ ही जो हीरोज हैं उनको जो है अभी यहाँ पे जो है बुला दो। जिसके बाद रे और टीना यहाँ पे जा रहे होते हैं। तभी जो प्रिंसेस होती हैं वो आ जाती हैं। यहाँ पे टीना प्रिंसेस को गुड इवनिंग कहती है। यहाँ पे प्रिंसेस जो होती है यहाँ पे गुड इवनिंग कहती है टीना को और साथ में रे को भी। तो यहाँ रे बोलता है गुड इवनिंग, लेकिन हम देखते हैं कि जो प्रिंसेस होती हैं वो जो होती है काफी उदास होती हैं। तभी यहाँ पे जो टीना होती है वो ने से पूछती कि ने तुम दोनों के बीच में कुछ हुआ है क्या? तो यहाँ पे ने बोलता है कि नहीं, हमारे बीच में कुछ भी नहीं हुआ है। यहीं पे हम रेस्क्यू टीम को देखते हैं जहाँ पे रे सो रहा होता है, लेकिन इसको नींद नहीं आ रहा होता है और ये बोलता है कि आखिरकार मैं करूँ क्या, मुझे समझ नहीं आ रहा कि यहाँ पे जो फ्यूचर विजन है उसका मैं क्या कर सकता हूँ। लेकिन लड़की ने यहाँ पे मुझसे कहा था कि मैं ही हूँ जो फ्यूचर को चेंज कर सकता हूँ, लेकिन आखिरकार मैं कर क्या सकता हूँ, मैं कैसे फ्यूचर को चेंज कर सकता हूँ। तभी यहाँ पे रे को जो होता है खिड़की पे एक जो होती रोशनी दिखाई देती है। रे यहाँ पे जब आता है और ये देखता है कि यहाँ पे जो ने है वो जो है आया हुआ है। यहीं पे जो रे होता है ये बोलता है कि आखिरकार क्या हुआ कि तुम इतनी रात को यहाँ पे आए। तो यहाँ पे ने बोलता है कि मुझे माफ करना, मुझे पता है कि तुम्हें कल जो है ट्रेनिंग पे जाना होगा, वो भी जो है सुबह सुबह, और मैंने जो है तुम्हारी नींद खराब कर दी। तो यहाँ पे रे बोलता है कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, वैसे भी मुझे इस कंडीशन में नींद कहाँ आती है और तुम तो ग्रेट हीरो हो, तुम्हें जो है और ज़्यादा नींद नहीं आएगी। तभी हम देखते कि यहाँ पे ने काफी उदास होता है। तो यहाँ पे रे पूछता है क्या हुआ है। तो यहाँ पे ने कहता है कि अभी हमें जो है महाराज ने बुलाया और उन्होंने बताया कि जो यहाँ पे डेमन किंग की आर्मी है वो जो है काफी पास आ चुकी है और हम लोगों को अब जो है फाइटिंग स्टार्ट करनी पड़ेगी। यहाँ पे जो टीना है वो जो है अपना मन बना चुकी है, लेकिन मैं काफी यार डर रहा हूँ, मुझे जो है काफी अब डर लग रहा है। जब भी मैं सोचता हूँ कि मैं यहाँ पे जो फाइटिंग कर रहा हूँ मुझे जो है बिल्कुल भी नींद नहीं आती, इसलिए मैं कैसल छोड़ के यहाँ पे जो है भाग आया। मैं जो हूँ काफी यार डर चुका हूँ। तुम्हें यह भी पता नहीं होगा कि जब मैं यहाँ पे कैनाइट्स की ट्रेनिंग पे गया था तब यहाँ पे मैंने मॉन्स्टर को देखा था और एकदम से मेरे पैर जो है एकदम से जैम हो गए थे, लेकिन फिर भी बड़ी मुश्किल से मैंने यहाँ पे जो मॉन्स्टर हैं उनको जो है हराया था, लेकिन मैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा ही डर गया था। मुझे लगता है कि मैं चीज़ों को बड़े हल्के में ले रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे जो डेमन किंग की आर्मी है वो जो है पहले मुझे ही निशाना बनाएगी यहाँ पे जो है मारने के लिए। तो यहाँ पे रे बोलता है कि मुझे लगता है कि तुम काफ़ी कूल गाय हो, मुझे लगता है कि तुम कभी नहीं डरते हो और मुझे पता है कि तुम नहीं डर रहे। तो यहाँ पे ने बोलता है कि नहीं मैं डर रहा हूँ। यहाँ पे रे बोलता है कि तुम फाइटिंग से नहीं डर रहे, तुम्हारे ऊपर बहुत सारा जो है प्रेशर है, तुम्हारे ऊपर जो है बहुत सारे लोगों की उम्मीद है, इसलिए तुम काफी डर रहे हो। लेकिन ये जरूरी नहीं है कि तुम उनकी उम्मीदों पे खड़ा ही उतरो, तुम्हें जो है पहले अपनी जान बचानी है। तभी यहाँ पे जो ने होता है वो रे से पूछता है कि तुम बताओ तुम क्या कहते हो। तो यहाँ पे जो रे होता है ये बोलता है कि मैं लड़ाई करूंगा, मैं यहाँ पे सभी बंदों को जो है बचाऊंगा, वो भी जो है डेमन किंग की आर्मी से। तभी यहाँ पे ने कहता है कि आखिरकार तुम ये क्या कह रहे हो, तुम्हें पता है ना कि तुम यहाँ पे गलती से आए थे और क्या तुम्हें डर नहीं लग रहा। तो यहाँ पे रे कहता है कि नहीं मुझे डर लग रहा है, लेकिन मैंने अपना जो मन है वो बना लिया है और मुझे पता है कि मैं यहाँ पे गलती से आया था, लेकिन मैंने यहाँ पे आके बहुत सारी चीज़ों का एक्सपीरियंस लिया है और बहुत सारे लोगों से मिला हूँ और मैं यहाँ पे उन लोगों की रक्षा करना चाहता हूँ, इसलिए मैं सबको बचाऊंगा और यहाँ पे सबको प्रोटेक्ट करूंगा और तुम्हें भी जो है प्रोटेक्ट करूंगा, तुम चाहे फाइट करो या ना करो, मैं तुम्हें इसलिए प्रोटेक्ट करूंगा क्योंकि तुम मेरे सबसे अच्छे दोस्त हो। फिर यहीं पे ने जो होता है अपने आप को दो थप्पड़ मारता है और ये बोलता है कि आखिरकार मैं ये क्या कर रहा हूँ। जिसके बाद ये बोलता है कि मैं फाइटिंग करने के लिए अब तैयार हूँ, मैं तुम दोनों को बचाऊंगा, यहाँ मैं यहाँ पे तुम्हारी भी हेल्प करूंगा और यहाँ पे जो टीना है उसकी भी हेल्प करूंगा।
पे
जिसके बाद यहाँ पे जो रे होता है ये बोलता है कि हम दोनों साथ में मिलकर यहाँ पे प्रोटेक्ट करेंगे इस वर्ल्ड को। यही नहीं कहता कि हाँ क्यों नहीं। जिसके बाद यहाँ पे जो ने होता है ये बोलता है कि मैं बहुत खुश हूँ कि मैं तुमसे मिल पाया। तो यहाँ रे कहता है कि सही में तुम काफी कूल बंदे हो। जिसके बाद यहाँ पे जो ने होता है वो जो होता है चला जाता है और यहीं पे हम देखते हैं कि यहाँ पे एक आवाज आती है कि अच्छा यही जो है ब्रो रोमांस है। तो यहाँ पे रे कहता है कि मुझे माफ करना, लेकिन मैं सोने जा रहा हूँ टीना, तो हम लोग कल बात करेंगे इसके बारे में। तभी जो टीना होती है वो पीछे से आ जाती है और ये बोलती है कि तुम यहाँ पे चौके नहीं, मुझे लगा कि एकदम से तुम डर जाओगे कि आखिरकार मैं यहाँ पे क्या कर रही हूँ। तो यहाँ पे ने बोलता है कि वैसे कि तुम कुछ भी कर लो, मैं जो हूँ नहीं डरने वाला हूँ, और रही बात तुम यहाँ पे कैसे आई हो, ये बात मैंने कैसे नोटिस करी ये मैं क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पे तुमने ने को देखा होगा जो काफी अजीब हरकतें कर रहा होगा, जिसके बाद तुमने जो है उसका पीछा किया और तुम यहाँ पे आ गई है ना, क्योंकि तुम्हें उसकी जो है बहुत ज्यादा ही परवाह है।
क्यों
जिसके बाद यहाँ पे टीना बोलते कि हाँ तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो। यहीं पे रे कहता है कि वैसे मैं भी नहीं चाहता कि यहाँ पे जो ने है वो जो है फाइटिंग करे। तब यहाँ पे टीना बोलती क्या तुम मेरे लिए भी यही सोचते हो? तो यहाँ पे रे कहता है कि हाँ बिल्कुल, लेकिन तुमने मन बना लिया है यहाँ पे रहने का, इसलिए तुम्हारे में जो कंडीशन है वो जो है थोड़ी सी डिफरेंट है। जिसके बाद टीना बोलती कि हाँ तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो, चलो ठीक है मैं जाती हूँ यहाँ पे सोने के लिए, क्योंकि कल जो है एक बहुत बड़ा दिन है। जिसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पे किंग आ जाते हैं और ये बोलते हैं कि यहाँ पे जो डेमन किंग की आर्मी है वो जो है बाउंड्री के बहुत ज्यादा पास आ गई है, लेकिन हमें उसे जो है पहले ही रोकना है यहाँ पे, इसलिए हम लोगों ने सोचा है कि हम लोग यहाँ पे उन्हें घास के मैदान में ही मार गिराएंगे, जैसा हमने दो साल पहले किया था। मुझे पता है कि दो साल पहले हमने जो है उनको मार के भगा चुके हैं, इसलिए उन लोगों ने अपनी जो स्ट्रेंथ है उसको जो है काफी ज्यादा इंक्रीज कर लिया होगा और वो लोग काफी स्ट्रॉन्ग हो गए होंगे। लेकिन इस बार हम लोग भी जो है काफी स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि हमारे पास भी यहाँ पे जो है दो हीरोज हैं, टीना और रे। हमने जो है इन्हें दूसरे वर्ल्ड से बुलाया हुआ है और यहाँ पे जो रेस्क्यू टीम है वो भी जो है हमारा साथ देगी। वो जो है पूरे दो साल से हमारा जो है साथ दे रही है, वो इस बार भी वैसा ही हमारे साथ देगी, वो जो है हमारे साथ खड़ी रहेगी बैटलफील्ड के अंदर और हमारे बंदों को हील करेगी। मुझे पता है कि आप सभी लोग यहाँ पे डर रहे होंगे, लेकिन आप लोगों को डरने की जरूरत नहीं है, इस बार हम लोग जीतेंगे जैसे हम पहले जीते थे। अब कल हम लोग जो है यहाँ पे फाइटिंग करेंगे।
जिसके बाद हम देखते हैं कि नेक्स्ट सीन में यहाँ पे जो ने होता है उसकी खबर लेके एक मेड आई होती है और ये बोलती कि जो हीरो ने है वो जो आपसे मिलना चाहते हैं। तो यहाँ पे प्रिंसेस कहती है ठीक है। यहीं पे जो ने होता है वो आ जाता है और ये बोलता है कि मुझे माफ कीजिएगा, मैं बिना बुलाए यहाँ पे आ गया। तो यहाँ प्रिंसेस कहती है कोई बात नहीं, मुझे जो है काफी अच्छा लगा। फिर यहाँ पे प्रिंसेस बोलती है क्या तुम भी बैटल फील्ड के अंदर जा रहे हो? तो यहाँ पे ने बोलता है कि हाँ सभी के साथ मैं भी जा रहा हूँ यहाँ पे। तो यहाँ प्रिंसेस कहती है कि मैं प्रे करूंगी कि तुम यहाँ पे जो है बैटल फील्ड के अंदर जीत के आओ। तो यहाँ पे ने कहता है कि तुम्हारा शुक्रिया और मैं भी कोशिश करूंगा कि मैं तुम्हारे वर्ल्ड को बचा लूँ, वो भी जो है डेमन किंग की आर्मी से। तो यहाँ पे प्रिंसेस कहती है कि तुम अपना ख्याल रखना और जिसके बाद ने यहाँ से निकल जाता है। यहीं पे हम ओल्गा की बहन को देखते हैं जो यहाँ पे काफी खुश होती है और ये बोलती है कि अच्छा यही वो भालू है जिसके बारे में सभी लोग बात कर रहे थे, क्या मैं इसके सर पे हाथ रख सकती हूँ? तो यहाँ रे बोलता है कि मुझे कोई दिक्कत नहीं, पता नहीं इसको दिक्कत होगी कि नहीं होगी, लेकिन ये कहती है कि नहीं इसे कोई दिक्कत नहीं होगी, हम लोग अच्छे फ्रेंड बन जाएंगे अभी। जिसके बाद ये जैसे यहाँ रखने जाती है, यहाँ पे जो भालू होता है वो जो होता है इसका हाथ साइड में कर देता है। तभी रे बोलता है कि तुम टेंशन मत लो, ये जो है नए बंदों के साथ ऐसा ही करता है। तभी यहाँ पे जो ओल्गा होता है वो एकदम से नीचे गिर जाता है, जिसके बाद यहाँ पे रे जो होता है उसकी हेल्प करता है। तो यहाँ पे ओल्गा बोलता है कि मुझे माफ करना, मैंने जो है तुम्हारे लिए ट्रबल क्रिएट कर दिया। और ये बात यहाँ पे जो है अपनी बहन को देख के बोल रहा होता है। यहाँ पे नहीं कहता है कि नहीं कोई दिक्कत नहीं है, ये जो बिल्कुल ठीक लग रही है। तो जिसके बाद यहाँ पे ओल्गा बोलता है ये जो है अभी नर्वस है क्योंकि ये पहली बार बैटल फील्ड के अंदर जाने वाली है।
है।
तभी यहाँ पे एक बंदा आता है और ये बोलता है कि रे तुम्हें जो है यहाँ पे रोज ने बुलाया है अपने रूम के अंदर।
है।
यहीं पे रे कहता है कि कैप्टन ने आज तक मुझे अपने रूम के अंदर तो नहीं बुलाया, पता नहीं वो मेरे साथ क्या करने वाली है। जिसके बाद रे चला जाता है रोज के पास और ये बोलता है कि तुमने मुझे बुलाया था। तो यहाँ पे रोज कहती है कि हाँ मुझे जो है तुमसे बात करनी थी, क्या तुम्हें रूल याद है यहाँ पे बैटल फील्ड के अंदर? तो यहाँ पे रे बोलता है कि हाँ मुझे याद है कि मुझे यहाँ पे बैटल फील्ड के अंदर फ्रंट लाइन पे खड़ा होना है, वो भी जो है तुम्हारे साथ में, और यहाँ पे जो बंदे हैं उनको जो है हील करना है। तो यहाँ पे ये कहते हैं कि तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो, लेकिन ये यहाँ पे जो है बिगिनिंग से नहीं है, पहले यहाँ पे जो टोना है और जो बाकी बंदे हैं वो जो है चोटिल बंदों को यहाँ पे टेंट के अंदर लेके आएंगे और यहीं पे ओल्गा और जो उसकी बहन है हम उनके साथ मिलके यहाँ पे जो बंदे हैं उनको जो है ठीक करेंगे। तभी रे बोलते हैं क्या हम लोग फ्रंट लाइन पे नहीं जाने वाले? तो यहाँ पे रोज बोलते कि हमें स्टार्टिंग में नहीं जाना है क्योंकि स्टार्टिंग में यहाँ पे जो बंदे होते हैं वो ज्यादा चोटिल नहीं होते, और तुम्हें यहाँ पे जो फ्रंट लाइन है उसकी जो एक और बात याद होनी चाहिए कि तुम्हें गलत बंदों को ठीक नहीं करना है, तुम समझे ना। तो यहाँ पे रे बोलता है कि हाँ मुझे पता है कि मुझे एनिमीज को हील नहीं करना है। तो रोज कहती है कि तुम सही में जो बेवकूफ हो, मैं कहना चाहती कि तुम्हें सही बंदों को हील नहीं करना है। जैसे सोचो तुम्हारा एक साथी यहाँ पे जो है अभी चोटिल है लेकिन वो फाइटिंग करना चाहता है, लेकिन अगर तुमने हीलिंग करने की कोशिश की तो क्या होगा? तो यहाँ पे रे बोलता है कि मैं उसके रास्ते में आ जाऊंगा।
तो यहाँ रोज बोलते कि बिल्कुल सही।
यही
यहीं पे रोज बोलती कि बैटल फ़ील्ड के अंदर जो हमारे बंदे हैं और जो एनिमीज के बंदे हैं वो जो आपस में मर्ज हो जाएँगे, तो तुम्हें ध्यान रखना पड़ेगा कि तुम्हें किसको हील करना है किसको नहीं करना, और उस समय तुम्हें सारी चीजें खुद ही सोचनी पड़ेगी। जिसके बाद रोज यहाँ पे रे को ड्रेस देती है, वो भी जो रेस्क्यू टीम की। यहाँ पे रे जो होता है ड्रेस को पहन लेता है। यहीं पे जो रोज होती है ये बोलती कि तुम मेरी बात ध्यान से सुनो, यहाँ पे जो हीलर होते हैं वो जो होते हैं इम्पोर्टेंट नहीं होते, वो भी जो है मरते हैं, समझे ना। अगर तुम मर गए तो यहाँ पे गेम ओवर हो जाएगा। तो यहाँ पे रे बोलता है कि मैं भी सही में मरना नहीं चाहता हूँ। तो यहाँ पे रोज बोलती कि मैंने बहुत सारे बंदों को यहाँ पे मरते हुए देखा है, वो भी जो है बैटल फ़ील्ड के अंदर, और सभी तुम्हारी तरह ही थे। तो तुम्हें अपनी जो जिंदगी है उसकी जो है वैल्यू करनी चाहिए, तो तुम्हें यहाँ बंदों को बचाना है लेकिन तुम्हें खुद को भी जो है बचाना है। जिसके बाद रे बोलता है ठीक है मैं समझ गया, मैं अपने आप को कुछ नहीं होने दूंगा। यहाँ पे रोज बोलती कि जो तुमने कहा है उसे ध्यान रखना। जिसके बाद रे बाहर आ जाता है और ये बोलता है कि मुझे नहीं पता कि जो उस लड़की ने दिखाया वो सही है कि गलत है, लेकिन चाहे कुछ भी हो जाए मैं रे और टीना को यहाँ पे जो है मरने नहीं दूंगा, ये बात तो यहाँ पे क्लियर है। तो गाइस यहीं पे जो एपिसोड होता है वो खत्म हो जाता है। उम्मीद है आपको video अच्छी लगी होगी। अगर आपको video अच्छी लगी है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं मिलूंगा आपको अगली video में, जब तक के लिए बाय बाय।